बिते बर्षों में विमेन लेट डेवलेप्मेंट मोडल पर हमने काम किया है। इनोवेशन हो, एंप्लॉइमेंट हो, एंट्रेप्रिनर्शिप हो, हर सेक्टर में महिलाओं के कदाम बढ़ते जा रहे हैं। के महिलाइं सरब भागी-दरी बढ़ा रहे हैं इसा नहीं महिलं नेत्रत्र दे रही है। आ अनेक श्यत्रों में आज हमार रक्ष्छाक श्यत्र में देखिए हमारा एयर फोर्स हो, हमारी आर्मी हो हमारी नेवी हो हमारा स्पेस सेक्टर हो आज हमारी महिलाओं का हम दम खम देख रहे हैं देश के लिए लेकिन दुसरी तरफ कुछ चिंता की बाते भी आती है और मैं आज लाल के लिए से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूं एक समाज के नाते हमें गंबीरता से सोचना होगा हमारी माताओं बेहनों बेटियों के प्रती जो अत्याचार हो रहे हैं उसके प्रती देश का आक्रोस है जन सामान्य का आक्रोश है इस आक्रोश को मैं महसूस कर रहा हूँ इसको देश को समाज को हमारी रवज्ज सरकारों को गंबीरता से लेना होगा महिलाओं के विरुद्ध अपरादों की जल्द से जल्द जाच हो राक्षसी कुरुत्य करने के वालों को जल्द से जल्द कड़ी सजा हो वो समाज में विश्वात पैदा करने के लिए जरूरी है मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बलातकार की अब महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती हैं तो उसकी बहुत चर्चा होती है बहुत प्रचार होता है मिडिया में छाया रहता है लेकिन जब ऐसे राक्षसी मनोवृत्ति व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरो आप करने की सहालत यह होती है कि फांसी पर लटकना पड़ता है और मुझे लगता है कि डर पैदा करना बहुत जरूरी है